खाजा अभी और चलेगा इस्रेल अभी और हमले करेगा फिलिस्तीनियों की मौकों का सिलसिला अभी लंबा चलेगा युद्ध को जारी रखने का फैसला इस्रेल का नहीं है हमास तो चाहता है जल्दी से जल्दी युद्ध विराव किसने किया इस्रेल युद्ध को लंबा खीचने का ऐलान अमास के अंतिम लडाके के मारी जाने तक जारी रहेगा युद्ध. युएन में आया युद्ध विराम का प्रस्ताओ. अमेरिका ने युद्ध विराम प्रस्ताओ पर कर दिया वीटो मतलब युएन में गिर गया प्रस्ताओ. The United States strongly supports a durable peace in which both Israelis and Palestinians can live in peace and security. We do not support calls for an immediate ceasefire. This would only plant the seeds for the next war because Hamas has no desire to see a durable peace, to see a two-state solution. Gaza में चारी रहे का रख्थ पाथ भिर सामने आया अमेरिका का डबल स्टेंडर्डर्डर्ड तार्गर्ट हमास के बहाने एरान को ठिकाने लगा. पार एकलमेरिके के लिए किने एंदेगा में अजरेशने भाप लिए वस्तितर्डर्डरा वारे से और हमाम एक हैं. Washington DC से इस्रेल कि राजड्दानी तेल-वीब तक 6jektूबर से लेकर अबता कितने पिमानों औरन भरे आया. कोई गिनती नहीं है, कितने असलहे अमेरिका ने इसरेल को सप्लाई किये हैं, किसी भी एजनसी के पास इसका कोई जवाब नहीं है, ये हत्यार, ये एरक्राफ्ट करियर, ये लड़ाको विमान, इसरेल ने हमास के अंद के लिए ही इसरेल को भीजा है, लहाजा यूएन में ज ये वही अमेरिका है जिसने पिछले बार के युद्ध विराम में एहम रोल निभाया था लेकिन अब जो बाइडन को गाजा में शांती नहीं, खोन का बहना पसंद है अमेरिका ने ऐसा क्यों किया, इसकी डीटेल आपको आगे दिखाएंगे पहले युद्ध विराम प्रस्ताव की डीटेल देख लीजिए युएन में युद्ध विराम के बक्ष में कुल 13 वोट पड़े, इसके विरोध में एक वोट यानि अमेरिका का वीटो था यूके ने वोटिंग से खुद को अलग रखा था अमेरिका ने ऐसा कदम क्यों उठाया है? पाकाइदा इसकी दलील भी दी गई कहा गया कि युद्ध रोकने का ये ठीक वक्त नहीं है आपको आगे दिखाएंगे कि खुद अमेरिका में इसरेल युद्ध को लेकर देश की जनता की क्याराय है कितने प्रतिशत अमेरिकी चाहते हैं इसरेल युद्ध और कितने प्रतिशत अमेरिकी मानते हैं हमास को युद्ध के लिए जिम्मेदार उससे पहले सुनिए अमेरिका का वीटो वाला थर रॉबर्ट एव वर्ट संयुक्त राश्र में अमेरिका के राजदूत और उपस थाई प्रतनी थी बिल्कुल लाउड एंड क्लियर है कि अमेरिका हमास के अंतक युद्ध वाले नेतन याहू के बयान के साथ अपनी सहमती जता रहा है इस्रेल के खिलाब हमास को अमेरिका सदा के लिए समाप्द कर देना चाहता है ताकि एरान से ठीक से निपता जा सके युद्ध के लंबा खेचने से अमेरिका को क्या हासिल होगा इसे पाँच पॉइंट में समझने की कोशिश करते हैं पहला इस्रेल के इच्छा है कि वो हमास के आखिरी आधंकी के मारी जाने तक युद्ध जारी रहे अमेरिका दोस्ती निभा रहा दूसरा अमेरिका हमास के खात्मे के साथ खाड़ी में मैसेज देना चाहता है कि इसरेल या उसके खिलाफ हमलावर का अंत ऐसे ही होगा तीसरा युद्ध लंबा खेचेगा तो यमन के हूथी और लेबनान के हेजबॉल्ला के खिलाब भी अमेरिका को एक्षन लेने का मौका मिलेगा चौथा अमेरिका को इरान को निप्टाना है और युद्ध जारी रहने के सूरत में ऐसे मौके जरूर आ सकते हैं पांचवा अमेरिका, चीन और रूस को बताना चाहता है कि खाड़ी में अब भी उसका पर्चम सबसे उपर है जो बाइडन की नीथियान लंबे युद्ध के पक्ष में है योक्रेन में भी नैटों का नेत्रेतु कर रहे अमेरिका की यही ख्वाहिश है जैलेंस्की को इतने हथियार दिये जाएं कि पुतिन उन्हें परास्त नहीं कर सके लेकिन इतने भी नहीं दिये जाएं कि पुतिन परमाणू बम जैसे विकल्प पर विचार करें मतलब युद्ध चलता रहे और अमेरिका का हिद पलता रहे लेकिन यहां समझ से यह है कि हमास यूकरेन की तरह ना ही بड़ा है ना वैसा हत्यार संपन ना ही उसके पास इतने लड़ाके हैं हलाकि अमेरीका ने इसका भी उपाय सोच रखा होगा यहां तक कि अमेरिका ने युद्ध के बाद घाजा के साथ क्या किया जा इसका प्लैन भी बना रखा है लेकिन इसकी डीटेल थोड़ा आगे इसरेल के हमले में अब तक फिलिस्तिनी क्षित्र में 17,000 से जादा लोगों के मौत हो चुकी है उत्तर से दक्षन तक घाजा जर्रा जर्रा तबाह हो रहा है 40-45 किलोमीटर लंबी और महस 6-10 फीट चौड़ी घाजा पट्टी अपनी इतिहास के सबसे बुरे दोर से गुजर रही है पूरा शहर मलबे के नीचे आखिरी सांसे गिन रहा है लोग पलायन कर गए है और जो बचे है वो अगले सिकंड बचे रहेंगे इसकी कोई गैरंटी नहीं है तबाही की तज़्वीरें देखकर अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि इसरेल युद्ध चाहे जितना लंबा खिचे यो उकरेन युद्ध के तरह वर्ष का दर्या नहीं पार कर सकता इरान के युद्ध मैदान में उतरने से इंकार करने सौधी अरब का इरान को हधियार सप्लाई नहीं करने के लिए कहना और हमास के लड़ाकों के इस वक्त हालात बता रहे हैं कि बहुत जल्द गाजा इसरेल के कबजे में होगा लेकिन तब इसरेल गाजा में कैसा बरताओ करेगा ये जान लेते हैं उसके बाद बताएंगे कि युद्ध के बाद क्या है अमेरिका का गाजा के लिए सबसे लेटिस प्लान इसरेल में सिर्फ यहूदी नहीं बलकि फिलिस्तिनी लोग भी रहते हैं जिनकी आबादी कुल आबादी की 20 फीसदी है लेकिन यहूदियों की तरह यहां फिलिस्तिनीों को अधिकार हासिल नहीं है जैसे इसरेल में law of return एक कानून है इस कानून के मताबिक दुनिया के किसी भी कोने में बसा यहूदी इसरेल में आकर बस सकता है लेकिन फिलिस्तिनीों को ये हक हासिल नहीं है नेतनियाहू की सरकार फिलिस्तिनीों के लिए कुछ नए कानून भी बनाने जा रही है जो उन्हें यहूदियों के तुलना में बहुत कम अधिकार देंगे बैनमिन नेतनियाहू अपना फैसला सुना चुके हैं कि हमास के अंध के बाद गाजा पर एजरेल का अधिकार होगा लेकिन गाजा में शासन किस तरह से चलेगा? यहां की जनता का क्या होगा? इसरेल ने कुछ नहीं बताया मतलब युद्ध की दवाही के बाद शान्ती और शान्ती में भी गाजा के बारबादी चलती रहेगी सवाल है तो फिर गाजा के दुखों का अंध कब होगा? फिलहाल तो इस सवाल का जवाब किसी के पास नहीं है क्योंकि जो शान्ती दूद का काम कर सकते थे जैसे इरान, सौधी अरब, या कतर, या तुर्की, या अमेरिका, या फिर चीन, या फिर रूस सब को चिंता घाजा के जलने की नहीं, उसे बचाने की नहीं युद्ध की आग में हाथ सेखने की है मतलब खुद के स्वार्थ की पूर्ती करने की जिंता है कहा जा रहा है कि घाजा पर इसरेल के खबजे के प्लैन से अमेरिका सहमत नहीं है फिलिस्तीनी अथौर्टी के पास अमेरिकी युद्ध के बाद घाजा को लेकर अपनी अलग प्लैनिंग कर रहा है ये प्लैनिंग क्या है? जाने उसके पहले इसरेल के घाजा को लेकर मनशा को समझे हो सकता है इसरेल घाजा पट्टी को पूरी तरह से खाली करा दे कुछ समय पहले इसरेल मिनिस्ट्री ऑफ इंटेलिजन्स ने घाजा के 2.2 मिलियन लोगों को वहां से स्थाई तोर पर हटाने के लिए कथित तोर पर एक प्रस्ताव तयार किया ये प्रपोजल लीक हो गया दस पेज के इस दस तावेज में कहा गया कि घाजा पट्टी के लोगों को सिनाई प्राइद्वीप में शिफ्ट कर दिया जा ये मिस्र, इस्रेयल और घाजा से सटा हुआ बफर जून है घाजा पर कंट्रोल के बाद इस्रेयल को जो करना है करेगा क्योंकि तब उसका राज होगा लेकिन ये राज कब तक चलेगा सवाल उस पर है घाजा पर इस्रेयल की चड़ बैठने के बाद खाड़ी में हालात पहले की तरह कभी नहीं रह जाएंगे इस्रेयल की सीमा सीधे सिनाई प्राइद्वीब तक पहुँच जाएगी हलांकि घाजा पर इस्रेयल कबजा कर लेता है तो ऐसा होता है तो ये पहली बार नहीं होगा गाजा पर इसरेल पहले भी कबजा कर चुका है वहाँ उसने कई बस्तियां भी बसाई थी लेकिन 2005 में इसरेल सरकार के एरादे बदल गए इसरेल ने गाजा छोड़ने का फैसला किया इसरेल के गाजा से निकले दो साल भी नहीं बीते थे कि वहाँ फत्य और हमास के बीच संगर शड़ गया 2007 में हमास ने गाजा पर अपना नियंत्रण कर लिया तब से लेकर अब तक गाजा से हमास और इसरेल के बीच कभी छिट पुट कभी ज्यादा और अब युद जारी है जिस योदकी नियू 2005 में ही पड़ चोकी थी इसरेल यहूदियों का देश है और पूरी खाड़ी मुसलिम सुन्नी और शिया मुसलमानों की है इसरेल से दुश्मनी मुसलिम देशों के मूल में है इरान जैसे देश तो इस्रेल के अस्तित्तों को ही सेरे से नकार देते हैं अरब देश मानते हैं कि मुस्लिम देशों की जमीन पर इस्रेल को बने रहने का कोई हक नहीं असली दिक्कत यही है और घाजा पर इसरेल के कबजे के बावजूद ये समस्या खत्म होने वाली नहीं है क्योंकि इस समस्या से इरान को फायदा है इसरेल को तंग करता रहेगा अमेरिका को फायदा है खाड़ी में वर्चस्ट बना रहेगा चीन और रोस को फादा है, पूंच बनी रहेगी, इस बीच गाजा जल रहा है और चलता रहेगा